इस मॉड्यूल में हम फाइलम आर्थ्रोपोडा के Subphylum trilobitomorpha, इसके सेलिएंट फीचर्स और मुख्तलिफ करेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करेंगे। आर्थ्रोपोड्स में के अंदर Subphylum trilobitomorpha, लफ्ज़ कैलिकिरेटा जो है दो ग्रीक लफ्ज़ का कम्बिनेशन है। कैली, कैली का मतलब है क्ला और प्लूरल एटा का मतलब है सफिक्स, यानी इनके अंदर जा जो है वो मौजूद है। फिर इसके अंदर कुछ ऐसे एनिमल हैं जो कि बहुत ज़्यादा फैमिलियर हैं। इन फैमिलियर एनिमल्स के अंदर हैं स्पाइडर्स, माइट्स, टिक्स। इनके अलावा कुछ ऐसे एनिमल भी हैं जो इतने ज़्यादा फैमिलियर ह्यूमन बींग्स को नहीं हैं। इनके अंदर हैं हॉर्स शू शेप क्रैब्ड और सी स्पाइडर्स। अब ये एनिमल्स जो हैं कैलिकिरेटा के, इनका इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक क्या है कि इनके अंदर दो टेगमेटा हैं। टेगमेटा का मतलब है आउटर बॉडी कवरिंग। एक है हम कहेंगे प्रोसोमा या सिफेलोथोरिक्स। प्रोसोमा या सिफेलोथोरिक जो है ये सेंसरी फंक्शन में यूज़ होगी, फीडिंग में यूज़ होगी और लोकोमोटरी ऑर्गन्स जो हैं, ऑर्गेनेलिज जो हैं वो नॉर्मली इस टेगमा के ऊपर मौजूद हैं। फिर प्रोसोमा पार्ट जो है आइज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट सेंसरी ऑर्गन्स हैं, विजन का काम करती हैं, ये भी प्रोसोमा के ऊपर मौजूद हैं। लेकिन बहुत सारे दूसरे आर्थ्रोपोड्स में आपने करेक्टरिस्टिक फीचर देखा होगा एंटीना। एंटीना जो कि हेड रीजन पे मौजूद होता है, लेकिन इन इनके अंदर एंटीना जो है वो मौजूद नहीं है। फिर पेयर्ड अपेंडेजेस जो हैं they are attached with the prosoma, और जो इन अपेंडेजेस का फर्स्ट पेयर है उसको हम कहेंगे कैलिकिरेटा। अब कैलिकिरेटा जो है ये अक्सर पिंसर शेप्ड होगा या इसके अंदर कीलेट होगा और सब मोस्ट और इम्पॉर्टेंटली इन डिफरेंट एनिमल्स के अंदर ये फीडिंग पर्पस के लिए यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा इस प्रोसोमा के अंदर फीडिंग पर्पस के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के हॉलो फैंग्स भी मौजूद होंगे। फैंग्स जो हैं जिस तरह से ह्यूमन बींग्स की बॉडी में टीथ लाइक स्ट्रक्चर हैं, इस तरह से इन्हीं एनिमल्स के अंदर फैंग्स लाइक स्ट्रक्चर हैं और ये फैंग्स जो हैं they are usually modified in a variety of ways to perform different functions. अब जो सेकंड पेयर है इसको हम कहेंगे पेडीपेल्प। पेडीपेल्प जो है वो आम तौर पर सेंसरी है। अब चूँकि ये सेंसरी है, इसके अलावा ये फीडिंग में भी यूज़ होगा, लोकोमोशन में भी यूज़ होगा और रिप्रोडक्शन में भी यूज़ होगा।
फिर इसके अंदर अनदर इंपॉर्टेंट पेयर्स जो कि बॉडी के ऊपर मौजूद हैं वो हैं इनकी वॉकिंग लेग्स। वॉकिंग लेग्स जो हैं वो हमेशा पेयर की शक्ल में मौजूद हैं और ये फॉलो करती हैं पेडी पेल्प्स को। पोस्टीरियर टू द प्रोसोमा, अभी हमने जिन स्ट्रक्चर्स की बात की वो एंटीरियर टू प्रोसोमा थे। अब हम उन स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे जो पोस्टीरियर टू प्रोसोमा है। वो स्ट्रक्चर कौन-कौन से हैं? वो स्ट्रक्चर होंगे जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के सिस्टम्स के साथ इन्वॉल्व हैं, यानी फीडिंग के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम, रिप्रोडक्टिव सिस्टम अपनी फर्दर रिप्रोडक्शन के लिए, एक्सक्रीटरी सिस्टम बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट्स को रिमूव करने के लिए, और रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स जो कि रेस्पिरेशन में या सांस लेने में हेल्प करेंगे। ये हैं मुख्तलिफ एग्जांपल्स उन एनिमल्स की जिनका अभी हमने ज़िक्र किया। ये हॉर्स शू क्रेब्ड है, ये इसके अंदर हैं स्पाइडर्स, टिक्स, माइट्स, स्कॉर्पियंस। अब स्कॉर्पियंस के यहाँ पे आप देखें बॉडी सेगमेंटेड है। बॉडी को हम टू रीजन्स में डिवाइड कर देते हैं, प्रोसोमा और ओपिस्थोसोमा। प्रोसोमा बॉडी का इंटीरियर वाला पार्ट और ओपिस्थोसोमा बॉडी का पोस्टीरियर वाला पार्ट। अब ये सारी वॉकिंग लेग्स हैं जो कि प्रोसोमा पार्ट के ऊपर मौजूद हैं। ये इसकी आइज़ हैं, अब ये इसका टेगमन है और ये इसकी पिंसर लाइक क्लाज हैं। These are all walking legs. अब ये स्कॉर्पियन के ऊपर भी फैंग्स हैं। अब स्कॉर्पियन जो है आपको पता है जब ये ह्यूमन बीइंग्स को बाइट करेगा तो इसकी बाइट जो है दैट इज़ कॉजिंग इन्फेक्शन। अब वो उस इन्फेक्शन के लिए फैंग्स जो हैं उनके नीचे ग्लैंड्स मौजूद हैं। जैसे ही ये बाइट करेगा उन ग्लैंड्स से पॉइजनस जो है that is secreted to the person to whom it is biting. तो these are the all animals and significance of importance of the animals including ticks, mites. ये भी पब्लिक हेल्थ इम्पोर्टेंस के एनिमल्स हैं। ये एनिमल्स जो हैं ये वर्टिब्रेट्स पे भी होंगे, इनवर्टिब्रेट्स के ऊपर भी एज अ पैरासाइट रहेंगे, ह्यूमन बीइंग्स पर भी रहेंगे। ये डस्ट माइट्स भी इसी के अंदर मौजूद हैं। ये जो है इसके अलावा ये एग्रीकल्चरल क्रॉप्स को भी डैमेज करेंगे। तो ये सारे जो इसके अंदर फाइलम, Subphylum कैरिकेटा के अंदर एनिमल्स हैं, ना सिर्फ एज एन एनिमल इनकी एग्जिस्टेंस है बल्कि दे आर ऑफ इम्पॉर्टेंस है, economic importance, agricultural importance, not only to the human beings but also to the crops.